So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। गाइस आज मैं class_11th_english Snapshots का आप लोगों के लिए चैप्टर लेकर के आया हूँ, चैप्टर नंबर 7। नाम सजेस्ट कर रहा है Birth, और मेरे पीछे देखो क्यूट से प्यारे से बच्चे की एक फ़ोटो भी है। तो Birth की ही हम लोग आज बात करने वाले हैं। A.J. Cronin ने इस लेक्चर को, इस चैप्टर को, एक एक्सपीरियंस को लिखा है कि किस तरीके से एक शादीशुदा जोड़ा जो है उसको 20 साल बाद वो एक बच्चा एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। उनके घर में एक ऐसी स्थिति बनती है कि उनके घर में एक बच्चा होने वाला होता है। किस तरीके से उनका मित्र जो कि एक डॉक्टर होता है, वो डॉक्टर वहाँ आता है और असंभव स्थिति को संभालते हुए कितनी पैनिक या कितनी टेंशन वाली स्थिति में भी सारी चीज़ों को करता है, परफॉर्म करता है। और लास्ट में क्या होता है वो तो खैर एक सरप्राइज़ है, एक मिरेकल है, उसे हम लोग देखने वाले हैं, एक्सपीरियंस करने वाले हैं। क्योंकि देखना या समझना काफ़ी नहीं होगा जब तक आप उस व्यक्ति की जगह पर नहीं होंगे। और ये जो डॉक्टर साहब हैं, हम इन्हीं के नज़रिए से सारी कहानी सुनेंगे। पूरी की पूरी स्टोरी लाइन जो है वो इन्हीं को सेंटर में रख करके बनाई गई है और इन्हीं की नज़र से हम लोग सारी चीज़ें देखने वाले हैं। So let's start our chapter, शुरू करते हैं, देखते हैं कि इस बच्चे का जन्म इतनी बड़ी मिस्ट्री क्यों है, कि क्या ऐसी चीज़ें हुई जिसकी वजह से ये इतना इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए इसके जन्म को समझना। बाकी कुछ भी कहो, बच्चा बहुत क्यूट है। नेक्स्ट है यहाँ पे द Birth A.J. Cronin, जहां से हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है। In this excerpt from the Citadel, ये जो एक्सर्प्ट है जो कि सिटाडेल से है, एंड्रयू मैनसन। तो हम बात कर रहे हैं एंड्रयू मैनसन के बारे में। Newly out of medical school, एक ऐसा स्टूडेंट है, एक ऐसा डॉक्टर है जो अभी अभी नया नया मेडिकल स्कूल से मेडिकल पढ़ के या डॉक्टर की पढ़ाई करके बाहर निकला है। Has just begun his medical practice, और अभी जस्ट उसने अपनी मेडिकल प्रैक्टिस को स्टार्ट ही किया। गाइस, प्रोफेशनल लोग जो भी काम करते हैं उसे वो जॉब नहीं कहते, उसे वो प्रोफेशन नहीं कहते, उसे वो प्रैक्टिस कहते हैं। प्रैक्टिस क्यों कहते हैं? क्योंकि जैसे जैसे वो अपने फील्ड में प्रैक्टिस करते हैं वैसे वैसे उनका एक्सपीरियंस बड़ा होता है। जैसे जैसे एक्सपीरियंस बड़ा होता है वैसे वैसे ही वो एक फेयर हैंड कहलाते हैं कि बहुत अच्छा काम करते हैं, बहुत अच्छा डायग्नोज करते हैं। जैसे डॉक्टर्स के बारे में या लीगल प्रोफेशन है, वो भी हमेशा यही कहते हैं कि मैं लॉ का काम करता हूँ, मैं कानून का काम करता हूँ, ऐसा नहीं कहा जाता। मैं मेडिकल का काम करता हूँ, डॉक्टर्स ऐसा नहीं कहते। वो क्या कहते हैं, हम मेडिसिन प्रैक्टिस करते हैं, हम लॉ प्रैक्टिस करते हैं। तो उसके लिए प्रैक्टिस वर्ड ज़्यादा यूज़ किया जाता है। एज एन असिस्टेंट, एक सहायक या सहयोगी के तौर पर उसने अभी अपना काम शुरू किया है to doctor Edward Page, Edward Page के साथ में, in a small Welsh mining town, एक छोटे से वेल्श माइनिंग जहां होती है उस टाउन में जिसका नाम है बियलनेली। तो बियलनेली जो है ब्लेनेली जो है ये एक टाउन का नाम है जहां पर वो रहता है। As he is returning from a disappointing evening, evening, जैसा कि वह लौट रहा था एक डिसअपॉइंटिंग इवनिंग का मतलब है निराशाजनक शाम से, एक ऐसी शाम जहां पर उसे कुछ निराशाएं प्राप्त हुई, तो बड़ा निराश हुआ हुआ सा, बिल्कुल ऐसा बेमन सा हुआ वापस लौट रहा था शाम को विथ क्रिस्टीन, क्रिस्टीन के साथ में, जो कि उनकी जान पहचान वाली है, लड़की है। The girl he loves, वह लड़की जिससे वह बहुत प्रेम करता है। He is met by Joe Morgan, और वहीं पर रास्ते में उसे जो मॉर्गन मिलता है, है ना। तो इसको बहुत ज़्यादा ध्यान मत देना, ये बस छोटा सा एक रेफरेंस है, इसके बारे में ज़्यादा बात होने नहीं वाली है, ठीक है। बस ये इतनी बात है कि वो उस लड़की के साथ लौट रहा था जिससे वह प्रेम करता है। जो एंड his wife, जो और उसकी पत्नी, who have been married nearly 20 years, जो कि लगभग 20 साल से मैरिड थे, are expecting their first child, और वह एक्सपेक्ट कर रहे थे, उन्हें अनुमान था कि आज उनका बच्चा पैदा होने वाला है या Birth लेने वाला है। तो आप सोचिए, सबसे पहले इस सम-, इस स्थिति को समझिए कि एक ऐसा जोड़ा जो 20 साल से शादीशुदा है लेकिन अब जाकर के उन्हें एक बच्चा होने वाला है, तो आप उनकी चिंता भी समझ सकते हैं, कैसे कंसर्न उनके होंगे और कितना ज़्यादा सजग या सावधान वो इस चीज़ को लेकर के होंगे, ये सारी चीज़ें आप समझ पाएंगे। दो it was nearly midnight, जबकि ये मध्य रात्रि का समय लगभग हो चुका था। मिडनाइट मतलब रात की 12 बजे का समय हो गया था, है ना, 12 बजे का समय लगभग ये हो रहा था। When Andrew reached Bryn Gower, तो जब एंड्रयू जो है वो ब्राइन गोवर में पहुंचे, he found Joe Morgan waiting for him, उन्होंने पाया वहां जाकर के देखा कि जो मॉर्गन जो है उनका इंतजार कर रहे हैं। वॉकिंग अप एंड डाउन, अब अप एंड डाउन का मतलब ये है कि बस यूं चल रहे हैं। टेंशन में आदमी क्या करता है, चक्कर काटता रहता है एक जगह से दूसरी जगह पे, तो बस वो चल रहे हैं। अप एंड डाउन का मतलब ये नहीं कि कोई सीढ़ियां है और ऊपर चढ़ रहा है नीचे आ रहा है, ऐसा नहीं। अप एंड डाउन मतलब इधर उधर चल रहे हैं। With short steps between the closed surgery, छोटे छोटे कदमों से वो चल रहे हैं, उसके बीच में जहां बंद हुई सर्जरी है, सर्जरी यानी शल्य चिकित्सा, जहां पर ऑपरेशन किया जाता है, वो बंद ऑपरेशन थिएटर के सामने। And the entrance to the door और टू the house, और एंट्रेंस जो है, जो घर में प्रवेश करने का जो स्थान है वहां पर। At the sight of him, जैसा कि उसे ऐसे चलते हुए उसने देखा डॉक्टर ने, the blurry driller, driller's face expressed relief.
और जैसे ही उसने हट्टे खट्टे और जिसके चेहरे पर थोड़े से छिद्र थे ऐसे एक डॉक्टर को देखा तो उसने अपने मन का सुकून बताया कि हे भगवान थैंक यू डॉक्टर साहब आप आ गए। तो यही होगा ना कि एक ऐसा व्यक्ति जिसकी पत्नी जो है वो बच्चा एक्सपेक्ट कर रही है, कभी भी हो सकता है उसके पास असिस्टेंस के लिए वहाँ कोई भी ऐसा जानकार या मेडिकल एक्सपर्ट नहीं है, उसका पति जो है बाहर चक्कर काट रहा है, और जैसे ही वो उस डॉक्टर को देखता है, देखते के साथ ही चैन की सांस लेता है, हे भगवान थैंक यू डॉक्टर साहब आप आ गए। तो वैसे ही उसने चैन की सांस ली और वो उसे दर्शाया, ओह doctor I am glad to see you, doctor मैं आपको देखकर बहुत खुश हूँ। I been back and forward here this last hour, यानी कि मैं एक घंटे से यहाँ पर बस ये चक्कर ही काट रहा हूँ। द मिसेस वांट्स ये बिफोर टाइम टू, और श्रीमती जो है वो ऐसा चाहती हैं कि भाई आप यहाँ आ जाएं बिफोर टाइम टू, और वो भी समय से पूर्व ही। मान लीजिए कि बच्चा जब भी पैदा होगा उससे पहले ही डॉक्टर साहब यहाँ पहुँच जाएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। मेरी वाइफ जो है वो यही चाहती है, वो भी यही चाहती है और मैं भी यही चाहता हूँ। एंड्रयू जो है abruptly recalled from the contemplation of his own affairs. अब इंसान तो इंसान है बेचारा, क्या करेगा। <laughs> तो डॉक्टर एंड्रयू जो है वो उसकी बात सुनता है और अचानक से उसे याद आने लग जाता है। कंटेम्पलेशंस का मतलब विचार या चिंतन करने लगता है ऑफ हिज ओन अफेयर्स, उसके खुद के जो मामले चल रहे हैं उसके, आ, उसकी प्रेयसी के साथ, उसकी प्रेमिका के साथ, वो उनके, उनके बारे में सोचने लग जाता है। तो आप सोचिए कि एक प्रेमी और प्रेमिका शाम के समय में लौट कर आ रहे हैं, मध्य रात्रि के समय कहीं से घूम फिर के, और बड़े निराशाजनक मूड में आ रहे हैं। तो इसका मतलब वहाँ जाके लड़के ही आए होंगे। <laughs> वहाँ जाकर के अच्छे से डिनर करके अच्छे से वॉक करके तो आ नहीं रहे होंगे, किसी ना किसी बात पे लड़ लिए होंगे, माथा पोड़ी कर ली होगी इन्होंने आपस में। तो अब ऐसा व्यक्ति अगर किसी पेशेंट को देखने भी आएगा जो बिल्कुल अभी ऐसे माहौल से निकल के आया, तो कहीं ना कहीं वही सारे विचार, वही सारे चिंतन उसके दिमाग में वापस आते हैं। ये, ये स्वाभाविक बात है, मानव के स्वाभाविक लक्षण है ये। टोल्ड मॉर्गन टू वेट, और उसने मॉर्गन से कहा कि रुको। He went into the house, वो हाउस में गया, फॉर हिज बैग, अपना बैग लाया। Then together they set out for number 12 Belliena Terrace. तो उसके बाद में वो वहाँ से सेट आउट का मतलब होता है, एक हिंदी में शब्द आता है जो इसको अच्छे से दर्शाता है, रवाना होना। सुना होगा शायद आपने, खाना मत पढ़ लेना इसे, ये रवाना है, <laughs> ठीक है। तो वहाँ से वो रवाना हो गए कि भाई टुगेदर वो दोनों बैठ करके साथ में खाना शुरू कर दिए। नहीं, खाना शुरू नहीं किए, वो वहाँ से रवाना हो गए नंबर 12 बेलियाना टेरेस की तरफ। The night air was cool, शाम की या रात की जो हवा थी बहुत ठंडी थी, एंड डीप, और बहुत ही गहरी थी, विथ क्वाइट मिस्ट्री, जैसे कि अपने आप में कोई शांत रहस्य लिए बैठे हो। तो रहस्य ही है, कोई ऐसा व्यक्ति जिसके बेटा या बेटी कुछ होने वाला है, ठीक से हो पाएगा नहीं हो पाएगा, कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो जाए, तो रहस्य तो ली हुई है, ये रात में रहस्य तो बहुत है। यूजुअली सो परसेप्टिव, यानी कि बहुत ही ज़्यादा बोध से भरी हुई, एंड्रयू नाउ फेल्ट डल, तो बहुत ही ज़्यादा बोध, बहुत ही ज़्यादा विचारों से, बहुत ही अलग-अलग तरीके के विचारों से भरा हुआ एंड्रयू जो है वो बहुत ही डल, सुस्त या नीरस महसूस कर रहा है। उसमें वो एनर्जी नहीं है, वो जोश नहीं है जो प्रोफेशनल्स में आपको अधिकांशतः देखने को मिलेगा। कि आप जाकर के किसी डॉक्टर से कहिए कि सर एक्सीडेंट हो गया, चलो फटाफट चलो, तो वो एकदम से फुर्ती दिखाएगा कि हाँ चलो बताओ क्या है, कहाँ देखना है, क्या करना है, मैं क्या सहयोग कर सकता हूँ, उसके लिए एकदम से अपने आप को प्रस्तुत करेगा। एंड्रयू की स्थिति अभी ऐसी नहीं है, है ना। एंड्रयू बेचारा अभी ठीक है, चलना है चलो चल रहे हैं, उसका मूड कुछ ऐसा सा हुआ हुआ है। एंड लिस्टलेस, वो बिल्कुल निर्जीव सा, अप्रसन्न सा, बेजान सा वहां बैठा हुआ है। He had no premonition that this night call would prove unusual. उसको इस बात का कोई भी प्रीमोनिशन का मतलब होता है कोई भी पूर्व आभास नहीं है, मतलब उसको पहले से कोई अंदाजा नहीं है कि आज की जो रात है या ये रात की जो कॉल है, है ना, डॉक्टर्स को जब बुलाते हैं तो डॉक्टर कॉल होती है, तो ये कॉल यानी कि जब बुलाने पर वो जा रहा है, वुड प्रूव अनयूजुअल, ये बहुत असाधारण होने वाली है, ये बहुत साधारण यात्रा नहीं होने वाली है। या जिस मरीज को देखने जा रहा है, आगे जो कुछ वो देखने वाला है, महसूस करने वाला है, वो साधारण नहीं होने वाला है, वो थोड़ा सा असाधारण सा रहेगा। Still less that it would influence his whole future in Blenheim, तो अभी भी स्टिल लेस, उससे थोड़ा कम होगा, दैट इट वुड इन्फ्लुएंस, कि वह प्रभाव डालेगा पूरे के पूरे भविष्य पर जो भी उस टाउन का होने वाला है, या वह उस टाउन में जब तक रहेगा तब तक उसका भविष्य आज की रात से कितना प्रभावित होगा। इस वजह से नहीं कि प्रेमिका से लड़के आया है, इस वजह से कि मरीज के साथ जो कुछ होने वाला है उस वजह से। अब देखो सकारात्मक भी हो सकता है, नकारात्मक भी हो सकता है, मुझे नहीं पता, अंदाजा आप लगाओ। The two man walked in silence, दोनों लोग चुपचाप बिना बात करे साथ चल रहे, चल रहे थे। Until they reached the door of number 12, जब तक वो 12 नंबर के दरवाजे तक नहीं पहुंच गए। Then Joe drew up short, I will not come in. उसके बाद जो जो है, जो जो है वो पीछे हट गया, बोले ठीक है भाई ये है मेरा घर, अंदर जाओ। बोले तू बोले मैं बाहर ही हूँ भाई, मैं नहीं आ रहा अंदर, अपने से कुछ ना देखा जाता, अपने से ना झेला जाता ये सब। तो वो भाई पीछे हट गया। I will not come in, मैं अंदर नहीं आऊंगा। He said, उसने कहा। And his voice showed signs of strain, और उसकी आवाज में ऐसे चिन्ह या ऐसे संकेत मिल रहे थे कि वो बहुत ज्यादा तनाव में है, बहुत ज्यादा स्ट्रेस में है। But Man I know you will do well for us, लेकिन मैन मतलब भाई साहब कह लो आप हिंदी में, लेकिन भाई साहब या डॉक्टर साहब मुझे पता है कि आप जो भी करोगे सब अच्छा करोगे, तो आप जाओ अंदर, मैं तो यहीं बाहर ही हूँ, मैं अंदर नहीं जा रहा। इनसाइड, घर में जाने के बाद, a narrow stair led up to a small bedroom, एक पतली सी जो सीढ़ियाँ थी उस पर चढ़ते हुए, यानी कि वो मुझे रास्ता दिखाते हुए कहाँ ले गई, एक छोटे से बेडरूम में ले गई। किसे? डॉक्टर को। क्लीन बट पुअरली फर्निश्ड, साफ सुथरा था लेकिन वहां का फर्नीचर बहुत ही गंदा सा या भद्दा सा था। And lit only by an oil lamp, और वहां पर केवल एक ऑयल लैंप जिसको अपन बोलते हैं लालटेन, केवल लालटेन जली हुई थी। लालटेन भी अपने ये इंडिया वाली बड़ी वाली नहीं, वहाँ लाल-, लालटेनें भी छोटी होती है, अपने जैसे ऐसी बड़ी बड़ी नहीं टांगते हैं वहाँ पे। तो छोटी छोटी, अ, ऑयल लैम्प जो है, केवल एक ऑयल लैम्प वहाँ पर जला हुआ था, लालटेन जली हुई थी, या ऑयल लैम्प को कई बार दीपक भी कह दिया जाता है कि एक दीपक जला हुआ था, ठीक है। हियर मिसेस मॉर्गन्स मदर, यहाँ आने के बाद वो देखता है मिसेस मॉर्गन जो है उनकी पत, उनकी, अ, पत्नी जो है, मतलब मिस्टर मॉर्गन जो है उनकी पत्नी हो गई मिसेस मॉर्गन, और मिसेस मॉर्गन की मम्मी यानी कि जो की सास <laughs> वहां खड़ी है। अ टॉल, एक लंबी सी ग्रे हेयर्ड, जो बुढ़ापे की वजह से जिनके बाल, अब उसकी सास है तो बुढ़ापा हो गई, ग्रे कलर के उसके हेयर हैं। वुमन ऑफ नियरली 70, एक ऐसी औरत जो लगभग 70 साल की है। And the stout elderly midwife. अब देखो मिडवाइफ वर्ड सुन करके बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई एक तो पत्नी है, ये मिडवाइफ क्या है? तो ये मिडवाइफ कहा जाता है आया को या दाई को, जो ऐसी परिस्थितियों में महिलाओं का ध्यान रखती है, ख्याल रखती है, या घर के कामकाज में उनका सहयोग करती है, प्लस उनके खाने पीने का, उठने बैठने का, हर चीज़ का ध्यान भी रखती है, उसे मिडवाइफ कहा जाता है। तो एल्डरली यानी कि प्रौढ़ावस्था की एक दाई, अवेटेड बिसाइड द पेशेंट, वहां पर वेट कर रही थी पेशेंट्स, पेशेंट के बिल्कुल पास में ही, watching Andrew's expression as he moved about the room, और वो एंड्रयू के एक्सप्रेशन देख रही थी, भाव यानी कि उसके चेहरे पे जो भी भाव दिखाई दे रहे थे डॉक्टर के चेहरे पे, उन्हें देख रही थी जैसे ही वह कमरे में प्रवेश करता है या जैसे ही वह रूम में आया। स्थिति क्या है, जो भाई साहब बाहर खड़े हैं, उसको बोला भाई तू जा, ये अंदर गया, घर में जाते इसको पतली सी सीढ़ियाँ दिखी, वहां से चढ़ करके ऊपर गया बेडरूम में, बेडरूम में देखा पेशेंट लेटा हुआ है, उसके पास में एक प्रौढ़ महिला है जो कि आया या दाई है, ऐसी स्थिति में महिलाओं का ख्याल रखने वाली। उसी के पास में पेशेंट की माँ भी है, बैठी है, जो लंबी चौड़ी सी और ग्रे कलर के बाल है, लगभग 70 साल की उसकी आयु है। उन्हें देखा और इन्होंने भी देखा कि भाई ये डॉक्टर आया है, उसके चेहरे के भाव को वो देखने लगे। Let me make you a cup of tea doctor Batch, Said the former quickly after a few moments. मैं आपके लिए कुछ चाय लेकर के आ जाती हूँ, मैं आपके लिए चाय बना के लिए आती हूँ डॉक्टर बेच, आप आइए। सेड द फॉर्मर, पहले वाला, क्विकली तेजी से कहा, आफ्टर अ फ्यू मोमेंट्स, यानी कि जैसे ही डॉक्टर को देखा कुछ क्षण रुक के बोला आइए आइए डॉक्टर साहब मैं आपके लिए चाय लेकर के आती हूँ। एक जो बहुत ही स्वाभाविक रिएक्शन होता है वो। एंड्रयू स्माइल्ड फेंटली, तो एंड्रयू बस हल्के से मुस्कुराया, हम ठीक है मेरी स्थिति अभी ठीक नहीं है लेकिन चाय ला रहे हो ये ठीक है, कोई बात नहीं, ले आओ। He saw that the old woman wise in experience, उसने देखा कि वह वृद्ध महिला जो थी ना, जो कि कौन है, जो कि उस पेशेंट की माँ है, है ना, मम्मी है, मदर है, काकी है, राजस्थानी में काकी बोल देते हैं माँ को भी, ठीक है। वाइस इन एक्सपीरियंस, वो बहुत ही अनुभवी और बहुत ही समझदार लग रही थी अपने अनुभव से। Realise there must be a period of waiting that, और वो ये रियलाइज कर रहा था कि यहाँ अभी भी थोड़ी देर का इंतजार है, मतलब, अ, इन्हें लग रहा है कि बच्चा कभी भी हो सकता है लेकिन अभी थोड़ा टाइम लगेगा। She was afraid he would leave the case, और जो ये माँ है ये डरी हुई थी कि शायद इसको देख करके लग नहीं रहा कि ये इससे कुछ हो पाएगा। तो उसको ऐसा लगा उसकी माँ को कि यार ये एंड्रयू जो है डॉक्टर, ये कहीं घबरा के भाग ना जाए और शायद ये केस ना छोड़ दे कि भाई साहब ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, मैं तो नहीं करूँगा। तो उसको ऐसा मन में लगा। Saying he would return later, return later, ये कहते हुए कि वह वापस लौट कर आएगा। तो जैसे ही उसने कहा ना कि हाँ ठीक है अभी थोड़ा टाइम लगेगा, अभी तो ठीक है, ये अभी ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि मेरी आवश्यकता है, तो चलो मैं आता हूँ थोड़ी देर में। तो उसको लगा कि ये भाग जाएगा केस छोड़ के, तो वो कहती है don't fret mother, I will not run away. और जैसे ही उसके चेहरे पर भाव देखता है, माँ के चेहरे पर कि भाग जाएगा, उसको ऐसा लग रहा है, तो वो कह देता है माता जी आप चिंता मत करो, I will not run away, मैं यहाँ से भाग कर नहीं जा रहा हूँ, मैं यहीं हूँ, मैं ये केस हैंडल करूंगा, ठीक है। Down in the kitchen he drank the tea, और नीचे जाकर के, डाउन स्टेयर जाकर के किचन में उसने चाय पी, विच शी गेव हिम, जो कि उसने उसे दी थी। Over wrought as he was, पहले ही अत्यधिक थका हुआ था, जैसा कि वह पहले ही टहल के आया था बारह बजे तक, फिर लड़ाई झगड़ा करके आया तो माथा फोड़ी अलग, सर में अलग दर्द हो रहा है, तो उसकी स्थिति ऐसी थी। He knew he could not snatch even an hour sleep if he went home, और वह जानता था कि अगर वह यहाँ से घर भी चला जाता है तो भी वो एक घंटा भी ठीक से सो नहीं पाएगा। कि ऐसा नहीं कि यार कि पेशेंट देख लिया कि नहीं नहीं अभी तो टाइम है, अभी तो समय लगेगा, मेरी अभी आवश्यकता नहीं है, अभी ये ठीक है। तो उसे लगा कि अगर मैं यहाँ से घर चला भी जाता हूँ तो मैं एक घंटे भी नहीं सो पाऊंगा, उससे पहले मुझे भाग के वापस आना पड़ेगा, ऐसा वो मन में विचार करता है। ही न्यू, वह जानता था, टू भी यानी वह भी जानता था, that the case here would demand all his attention, कि यहां पर ये जो केस है इस महिला की प्रेगनेंसी का या डिलीवरी का जो केस है उसको, उस केस में उसको अपना पूरा ध्यान लगाना पड़ेगा, आवश्यकता पड़ेगी पूरे ध्यान की। A queer lethargy of spirit came upon him, एक विचित्र सी आलस से भरी हुई भावना जो है उसके मन में उत्पन्न हो रही थी कि उसको एकदम से बस आलस आ रहा था, बोले यार क्या है ये, अब यहाँ पे टाइम भी लगेगा और केस भी सीरियस है, लेकिन ये देखते हुए भी उसे आलस आ रहा था। He decided to remain until everything was over, और अंत में वह तय करता है कि वह वहीं रुकेगा जब तक ये सारा काम नहीं हो जाता, जब तक प्रेगनेंसी या डिलीवरी का काम ठीक से नहीं हो जाता। एन आवर लेटर, एक घंटे के बाद, ही वेंट अपस्टेयर्स अगेन, वह वापस सीढ़ी से ऊपर उसी कमरे में पेशेंट के पास गया। नोटेड द प्रोग्रेस मेड, और उसने नोट किया, ध्यान दिया कि अब आगे क्या प्रोग्रेस हो रही है, आगे की क्या गतिविधि हो रही है। केम डाउन वंस मोर, और एक बार वापस नीचे आ गया। Sat by the kitchen fire, और किचन में जो आग जली हुई थी उसके पास बैठ गया। It was still except from the rustle of a cinder in the grate and the slow tick tock of the wall clock. ठीक है, चारों तरफ पूरी तरीके से शांति छाई हुई थी, बजाय इसके, मतलब उस शांति में थोड़ी बहुत आवाज थी, वो किस चीज की थी, तो चिंगारियों के जो चटकने की आवाज होती है, रसल की आवाज होती है, एक तो वो थी। आप अंगीठी वगैरह कभी भी जलाओगे ना तो आप देखोगे कि कोयले जो हैं चट पट चुट कुट कुछ ना कुछ करते रहते हैं आवाजें, तो इस तरह की आवाजें आती रहती है चिंगारियों की। ठीक है, इन द ग्रेट, उस अंगीठी के अंदर, and the slow tick tock, यानी कि घड़ी की जो आवाज होती है रात के समय में बहुत जोर से सुनाई देती है। टिक टॉक जो है वॉल क्लॉक, यानी कि घड़ी पर लगी हुई जो, अ, दीवार पर लगी हुई जो घड़ी थी उसकी आवाज उसे सुनाई दे रही थी, बाकी सामान्यतः चारों तरफ पूरी शांति थी। No, there was another sound, और उसके अलावा एक साउंड और था, the beat of Morgan's footstep as he paced in the street outside. एक आवाज और आ रही थी, ये मस्त है कि जो ठप ठप की आवाज होती है ना, बीट, बीट का मतलब ठप ठप या धप धप की आवाज होना। तो जो पिताजी हैं इस होने वाले संतति के, मॉर्गन साहब जो हैं वो बाहर लगे पड़े हैं अपनी गली के अंदर, इधर से उधर चलने में, अप एंड डाउन करने में वो वहां पे लगे पड़े हैं। तो बाहर जो स्ट्रीट है, सड़क है, उस पर वो तेजी से, पेस्ड यानी कि तेजी से अपने कदम बढ़ा रहे थे, उसकी आवाज भी आ रही थी। The old woman opposite him sat in her black dress, और उसके बिल्कुल सामने की तरफ, डॉक्टर के सामने की तरफ जो ओल्ड वुमेन है वो काले कपड़े पहनकर बैठी थी, क्वाइट मोशनलेस, लगभग बिना हिले डुले। हर आईज स्ट्रेंजली अलाइव, और उसकी आंखें अभी भी विचित्र तरीके से, मतलब विचित्र बात अभी भी जीवित थी। मतलब ऐसा नहीं है कि वो बैठी है निश्चल होके बैठी है और आंखें बंद और गुड नाइट, वो नहीं, बैठी है बिना हिले डुले लेकिन आंखें अभी भी खुली हुई है। भाई साहब ऐसे जो होते हैं ना बुजुर्ग लोग, बड़े खतरनाक होते हैं, ऐसे बैठे रहते हैं बस, देखते रहते हैं चारों तरफ क्या चल रहा है, कौन क्या कर रहा है, खतरनाक होते हैं ऐसे पर्सनैलिटी के लोग। And wise probing never leaving his face, and जांच परख कर रही थी, यानी कि पूरी तरीके से उस डॉक्टर को देख रही थी और उसके बारे में, उसके चरित्र के बारे में, कैरेक्टर के बारे में कि यार किस तरह का इंसान है, कैसे चेहरे के हाव भाव है, उससे पूरी तरीके से उसको जांच परख करने की कोशिश कर रही थी। उसके चेहरे को देखना बिल्कुल भी नहीं छोड़ रही थी, नेवर लीविंग हिज फेस, यानी उसके सामने से बिल्कुल कहीं नहीं जा रही थी। His thoughts were heavy, muddled. The episode he had witnessed at Cardiff station still obsessed him morbidly. और उसके विचार जो हैं उसकी वजह से वो बहुत ही हैवी, बहुत ही मन को भारी करने वाले विचार थे, मडल्ड, गड़बड़ी पैदा करने वाले। कौन से विचार? The episode he had witnessed, वह घटना जिसका कि वह साक्ष्य था, उसने अपनी आंखों के सामने घटित होती हुई देखी थी कार्डिफ स्टेशन पर, स्टिल ऑब्सेस्ड, वो अभी भी छाई हुई थी उस पर, हिम मोरबिडली, यानी उसे डराने वाले अंदाज में, यानी कि उसने अपनी आंखों के सामने जो कुछ घटित होते हुए देखा था उससे वो डरा हुआ था अभी भी। ही थॉट ऑफ ब्रेमवेल, यानी कि वो ब्रेमवेल के बारे में सोच रहा था। फुलिशली, मूर्खतापूर्ण तरीके से, डिवोटेड, समर्पित हुआ हुआ सा, टू अ वुमन, यानी कि ब्रेमवेल जो व्यक्ति है ये पूरी तरीके से बेवकूफ़ी के कारण एक महिला के प्रति अपना पूर्ण समर्थन का भाव वो दर्शाता था उसके प्रति, एक महिला के प्रति। हु डिसीव्ड हिम, जिसने उसे धोखा दे दिया। सॉर्डिडली, दुष्टतापूर्ण तरीके से या नीचतापूर्ण तरीके से, यानी एक व्यक्ति एक महिला से अपना सब कुछ न्यौछावर करके प्रेम करता था और उस महिला ने उसे धोखा दे दिया, तो उसके बारे में विचार कर रहा था। Of Edward Page, Edward Page के बारे में। बाउंड टू द श्रेविश, जो कि शातिर औरतों से जुड़ा हुआ था। बोल्डवेन ऑफ डैनी, जो कि बोल्डवेन था डैनी का। लिविंग अनहैप्पीली, जो अपना पूरा जीवन नाखुश तरीके से बिता रहा था। अपार्ट फ्रॉम हिज वाइफ, अपनी पत्नी से अलग रहकर। तो कुल मिलाकर के ये उस लड्डू की बात कर रहा है कि शादी का जो लड्डू है वो खाया तो भी समस्या, नहीं खाया तो भी समस्या। ये इसके मन के भाव हैं, क्योंकि अभी अभी लड़के आए हैं, मेरे मन के ऐसे कोई भाव नहीं है, तुम इसके भाव मेरे ऊपर मत थोपना अभी, है ना। तो यहाँ पर ये क्या है कि उन दोनों लोगों के बारे में सोच रहा है जो अपनी पत्नी के साथ रह रहा है बिल्कुल नाखुश होके, और एक व्यक्ति जिसने किसी महिला को पूर्ण समर्पण से प्रेम किया और वो उसे धोखा देके चली गई। Apart from his wife, his reason told him that all these marriages were dismal failure. और यही सारे कारण, उसके जितने भी कारण हैं वो उसे बता रहे थे कि जितनी भी ये शादियां हैं ना, ये सारी की सारी निराशाजनक असफलताएं हैं। मतलब हर शादी का अंत एक निराशाजनक असफलता ही है, सफल विवाह नाम की कोई चीज दुनिया में नहीं है, ऐसा ये भाई साहब सोच रहे हैं। ध्यान रखना गाइस, ये इससे हालांकि अपना कोई ज़्यादा लेना देना है नहीं, लेकिन फिर भी दो मिनट इसके बारे में सामान्य चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी थोड़ा सा जीवन से जुड़ा हुआ एक विषय रहता ही है हमेशा। आप जिस समय जो विचार कर रहे हैं उस समय की आपकी मनोवृत्ति या मनोदशा जो है उसके अनुसार आप विचार करेंगे। अगर आप बहुत खुश हैं, आपके पेरेंट्स ने आपको ग्यारहवीं क्लास में कह दिया कि चल बेटा तू चल मेरे साथ, तेरे को एक मोटरसाइकिल दिला दूं यार, रोज़ रोज़ साइकिल पे तू जाता है अच्छा नहीं लगता, मेरे मेरा मेरा मन दुखता है, साइकिल पे क्यों जाता है, पैदल क्यों जाता है स्कूल, टेम्पू बस में क्यों जाता है स्कूल, चल तेरे को एक मोटरसाइकिल दिला देते हैं आज। उसके मोटरसाइकिल लेके आने के बाद आप अगले तीन दिन तक, जैसे कि पुराने ज़माने में महाराजाओं की जय नहीं बोलते थे, महाराजाधिराज की जय हो, <laughs> आप अपने पिताजी की जय जयकार करते घूमोगे। और वही पिताजी अगर बैठ करके बिठा करके एक बार कूट देवे ना तरीके से कि इधर आ <laughs> बैठ, क्या बदमाशी करी और धड़ाम धुड़ूम हो गया आपके साथ, तो <laughs> शायद आप जय जयकार नहीं करोगे। तो हर व्यक्ति जिस समय जिस तरह के विचार करता है, उसकी स्थिति क्या है, उसकी मनोदशा क्या है, उसके विचारों पर उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। इसलिए कभी किसी चीज़ को ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना चाहिए। जीवन में घटनाएं होती रहती है, है ना। चक्रेण पंक्ति इव भाग्य पंक्ति कहा जाता है। किसी को मिले तो देख के बताना चक्रेण पंक्ति इव भाग्य पंक्ति का क्या अर्थ है, कमेंट करना मुझे, और उससे आपको क्या समझ में आया वो भी मुझे बताना, ठीक है। ये दो चीज़ें बताना। फिर से बोल देता हूँ एक बार, अगर वाक्य ठीक से नहीं सुना तो सुन लो। चक्रेण पंक्ति इव भाग्य पंक्ति, ये इस तरह का एक वाक्य है संस्कृत का, इसको देख करके मेरे को बताना क्या है ये। इट वॉज अ कंक्लूजन, ये एक निर्णय था, ये एक परिणाम था, विच जो कि इन हिज प्रेजेंट स्टेट, जो अभी उसकी वर्तमान की स्थिति है उसके अनुसार वो इसी नतीजे पर पहुंचा कि शादी जो है वो निराशाजनक असफलता या अंत ही है, उसके अलावा कुछ नहीं है। मेड हिम विंस, जिसकी वजह से उसने झिझकना शुरू कर दिया। He wished to consider marriage as an idyllic, यानी कि रमणीय या रमणीय जो है वो स्टेट, यानी कि ऐसी अवस्था है एक शादी जिसके अंदर अमरणीय स्थिति हो जाती है, ना जी सकते हैं ना मर सकते हैं। यस, हाँ, he could not otherwise consider it with the image of Christine, लेकिन वो इस तरह का कोई भी विचार नहीं कर पा रहा था जब भी वो क्रिस्टीन यानी अपनी प्रेमिका के विषय में चिंतन या विचार कर रहा था। बिफोर हिम, उसके सामने, हर आईज, उसकी आंखें, शाइनिंग टुवर्ड्स हिम, उसकी तरफ देखते हुए जगमगाती थी या चमक उठती थी। एडमिटेड नो अदर कंक्लूजन, और उसकी वजह से वो कोई अन्य कंक्लूजन या परिणाम उसका नहीं निकाल पा रहा था, निष्कर्ष नहीं निकाल पा रहा था या उसको स्वीकार नहीं कर रहा था। It was the conflict between his level doubting mind and his overflowing heart. तो ये एक ऐसा कॉन्फ्लिक्ट था, संघर्ष था, बिटवीन his level, अपने स्वयं के स्तर में, डाउटिंग माइंड, जब वह अपने दिमाग पर शक कर रहा था, एंड हिज ओवरफ्लोइंग हार्ट, और अपने उबलते हुए या उछलते हुए मन को लेकर के। तो देखो भाई, मन और बुद्धि, ठीक है, ये चार अंतःकरणों में से दो अंतःकरण हैं। तो मन है और बुद्धि है। मन कुछ और कहता है, बुद्धि कुछ और कहती है। तो अब यहां पर इसका अंतर्द्वंद चल रहा है कि यार जो मन कह रहा है कि जैसे वो जगमगाती हुई आंखों से मुझे देखती है, मुझे नहीं लगता कि वो मेरे जीवन में मेरे बर्बादी का कारण बनेगी, मैं इस बात पे विश्वास करूं। या मेरी बुद्धि जो कहती है कि जिन जिन लोगों ने महिलाओं पर विश्वास किया है, चाहे शादी की है चाहे विश्वास किया है, उन सब का जो शादीशुदा जीवन था वो निराशाजनक अंत में ही खत्म हुआ है। तो समझ नहीं पा रहा। Which left him resentful and confuse, जिसकी वजह से वह वहां बैठा बैठा अपनी मनोदशा में, अपनी मनस्थिति में नाराज सा बैठा है, उसका मन नहीं लग रहा, अनमना सा बैठा है और भ्रम में कंफ्यूज्ड होकर के बैठा है कि यार क्या करूं क्या नहीं करूं, उसे समझ में नहीं आ रहा। He let his chin sink upon his chest. तो चिन जो है वो इसे कहा जाता है, और ये सिंक होगी चेस्ट पे तो कैसे होगी, ऐसे ऐसे करके सो जाता है ना। तो ये चिन जो है ये सिंक हो रही है, डूब रही है कहाँ, चेस्ट पर। तो जाकर के वो चेस्ट पर, upon his chest stretched out his legs, वो अपने पैरों को फैला लेता है। Started broodingly into the fire, और गंभीरता से सोचता हुआ उस फायर की ओर देखता है या उस फायर की ओर बढ़ता है। He remained like this so long, और काफी लंबे समय तक वो ऐसे ही बैठा रहा। And his thoughts were so filled with Christine, और उसके जो विचार थे वो क्रिस्टीन से बहुत ज्यादा भरे हुए थे, उसके दिमाग में क्रिस्टीन के अलावा कुछ नहीं चल रहा था। That he started when the old woman opposite suddenly addressed him, और वो स्टार्टेड हो गया चौंक गया जब उस वृद्ध महिला ने जो उसके सामने बैठी थी अचानक से उसे संबोधित किया। हर मेडिटेशन, यानी वो जो ध्यान में, क्रिस्टीन के ध्यान में जो वो डूबा हुआ था, had pursued a different course, उसका जो ध्यान था वो अब दूसरे तरीके का रास्ता या दूसरा रास्ता अपना चुका था। तो जब भाई साहब ने विचार विचार करना शुरू किया था तब तो वो क्रिस्टीन के विरुद्ध या उसके बिल्कुल ही उसके बारे में बहुत ही ऑपोजिट से और बहुत ही नकारात्मक से विचारों से भरा हुआ था। लेकिन अभी स्थिति ऐसी नहीं है, अब उसने अपना रास्ता बदल लिया, वो सहज होकर के क्रिस्टीन के बारे में सोच रहा है या उसके बारे में विचार कर रहा है। So guys this is our lecture, है ना। तो अभी ये जो क्रिस्टीन वाला मुद्दा है बहुत लंबा चल गया। आप लोगों में से कई लोग इन चीज़ों के बारे में विचार करते होंगे, मैं ऐसा अनुमान लगा रहा हूँ, मैं किसी पे आक्षेप तो नहीं लगाता हूँ कभी, अनुमान लगा रहा हूँ क्योंकि टीन एज का, किशोरावस्था का ये एक लक्षण है। अगर ये आपके जीवन का लक्षण है तो कोशिश कीजिए कि अपने मन में और अपनी बुद्धि में उन चीज़ों को स्थान दें जो आपको स्थायी सफलता दिला सकती है, है ना। अभी इस आयु के अंदर इस तरह के विचारों की तीव्रता ज़रूर रहती है, लेकिन वो पूरी तरीके से महत्वहीन होते हैं, उनका कोई महत्व नहीं रहता। साइकोलॉजिकल और बायोलॉजिकल आपके जो चेंजेस हो रहे हैं उसकी वजह से इस तरह के विचार उत्पन्न होते हैं, जो कि एक बहुत ही स्वाभाविक सी प्रक्रिया है। उसको लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान होने की भी आवश्यकता नहीं है, लेकिन उन पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की भी आवश्यकता नहीं है, है ना, क्योंकि आपका जीवन बहुत लंबा है और आपके जीवन में अध्ययन का अभी अधिक महत्व है, क्योंकि आपकी पहचान एक विद्यार्थी के तौर पर है, तो एक विद्यार्थी के तौर पर ही अगर आप आचरण करते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि आपकी आइडेंटिटी वही है, आपके जीवन का मूल आधार वर्तमान में वही है। तो जब भी किसी चीज़ पर विचार करें, चिंतन करें, तो याद रखें कि आप कौन हैं और आपको याद आएगा कि आप एक विद्यार्थी हैं। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that, take care of yourself. Bye bye.